Hello Friends, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, आज का जो हमारा वीडियो है वो हमारी जो ES6 की सीरीज चल रही है उसका ट्वेंटी वीडियो है और आज हम लोग बात करने वाले हैं Async/Await की। लास्ट वीडियो में फ्रेंड्स हम लोगों ने बात करी थी प्रोमिसेस के बारे में और उसी के आगे का एक तरीके से जो नेक्स्ट स्टेप है वो आ जाता है आपका Async/Await. तो एक बार चलते हैं हम लोग हमारे एग्जाम्पल पे। यहाँ पे सबसे पहले तो देखते हैं कि क्या बोलना मैं आपको चाह रहा हूँ। तो एक हम लोग यहाँ पे फंक्शन बना लेते हैं एफ नाम से, इसके अंदर डाल देते हैं एक कंसोल डॉट लॉग और इसमें डाल देते हैं हेलो। कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं जो अभी तक हमने किया, सिंपल एक फंक्शन है उसको कॉल कराया, एक बार रीलोड करके देख लेते हैं तो आउटपुट हमें जो है यहाँ पे हेलो मिल जाएगा। बिल्कुल सिंपल सी सीधी सी चीज है। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे इसका जो आउटपुट है मैं रिटर्न करा लेता हूं R E T U R N और यहां डाल देता हूं हेलो और इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लेता हूं, लेट्स से लेट डेटा, और इस बार ये जो डेटा नाम का वेरिएबल है उसको कंसोल कर देता हूं। अब आप बोलेंगे भाई बताना क्या चाहते हो, एक काम और भी करते हैं, मुझे लग रहा है थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, थोड़ा अच्छे से आप लोगों को जो व्यू आ जाएगा यहाँ पे। चलो रीलोड, आउटपुट आपके पास वहीं आ गया। तो अब यहां पे हमारे पास आता है असिंक, A S Y N C। अब देखिए क्या होता है, ये वही आ गया जो कल हमने पढ़ा था प्रॉमिस। तो Async/Await क्या होता है, एक प्रॉमिस आपको देता है, ये प्रॉमिस आपका बना बनाया। तो हमें कल प्रॉब्लम क्या आई थी, हमने जब यहां पे फैच का यूज करा था तो प्रॉमिस के केस में हमें यहां पे दो बार इसे रिजॉल्व करना पड़ा था। सबसे पहले यहां पे हमने रिजॉल्व करा, उसके बाद हम लोगों ने यहां पे रिजॉल्व किया। तो ये दो बार के रिजॉल्व से बचने के लिए हम यूज करते हैं किस चीज का, Async/Await का। सिंपल सा लॉजिक। अब ज्यादा मैं आपको डिटेल में एग्जाम्पल नहीं समझा रहा हूं क्योंकि उसके लिए मुझे फिर से आपको जो प्रॉमिस में हमने पढ़ा था वो सारी की सारी कहानी समझानी पड़ेगी। तो जो मेन चीज है मैं डायरेक्टली आपको उसी में यहां पे लेके चल रहा हूं। अब देखिए क्या होता है यहां पे। तो कैसे था कि हम लोगों ने असिंक देख लिया, फंक्शन से पहले हम लोग लगा देते हैं यहां पे। तो असिंक बेसिकली बोलता एक तरीके से यह है, एक तो ये प्रॉमिस देता है और वो ये बोलता है कि ये इस तरीके का फंक्शन है जो जब तक परफॉर्म नहीं होगा उसके लिए वेट का यहां पे लॉजिक चलता रहेगा। हो सकता है मैंने क्या बोला आपको समझ में ना आया, थोड़ी देर में भी आ जाएगा। तो मैं डालता हूं कंसोल डॉट लॉग वन यहां पे इस तरीके से। अब वो एपीआई वाला जो हम लोगों ने हिट करा था सेम मैं पाथ यहां पे ले लेता हूं कि एक एपीआई को यहां पे कॉल करा लेता हूं, जैसे हम लोगों ने पहले करा था वैसे ही एक एपीआई को हमने यहां पे कॉल करा लिया। चलिए दो काम हो गए, एपीआई का डेटा आ गया, ये हो गया। इसके बाद डाल देते हैं कंसोल डॉट लॉग टू।
यहां पे इस तरीके से नीचे आते हैं, एक डालते हैं कंसोल डॉट लॉग थ्री। हर जगह मैं आपको एक एक करके जो आउटपुट है वो यहां पे बस दिखाने की खाली जो है कोशिश कर रहा हूं। चार। अब अगर मैं इस मेरे पेज को हिट करूं, एक बार देखते हैं कंसोल चलता कैसे। देखिए सबसे पहले आया आपके पास थ्री, सबसे पहले आया आपके पास थ्री। थ्री क्यों आया आपके पास सबसे पहले? क्यों थ्री आया? क्योंकि यहां पे असिंक लगा था। अब मैं अगर ये असिंक को हटा दूं तो भी क्या हुआ, अनडिफाइन uh, कौन सा आ रहा है ये? अच्छा डेटा अनडिफाइन आ रहा है, ठीक है, क्योंकि कुछ इसको मिल नहीं रहा है यहां से। एफ ने कुछ रिटर्न नहीं किया ना, हम लोग प्रिंट करा रहे हैं तो ये अनडिफाइन बोला, उसे छोड़िए। जब मैंने पेज को रीलोड करा तब भी मेरा यहां पे तीन आ रहा है, ये चीज आ रही है। क्यों? क्योंकि ये वाला फंक्शन हमारा इसकी नेक्स्ट लाइन में कॉल हो रहा है। अब मैं क्या करता हूं, ये फंक्शन को जो है पहले कॉल करा देता हूं। अब देखते हैं एक बार आउटपुट क्या होता है। तो आउटपुट क्या आया? पहले आया वन, फिर आया टू, फिर आया थ्री, फिर आया फोर। क्लियर है? क्योंकि ये फंक्शन पहले कॉल हो गया तो इसलिए पहले वन आ गया, उसके बाद टू आ गया, फिर थ्री आ गया, फिर फोर आ गया। थोड़ा ऑर्डर चेंज करते हैं, यहां पे वन डालते हैं, यहां पे टू डालते हैं, इनफैक्ट यहां पे वन डालते हैं। One two three four five, one two three four five, बिल्कुल जैसा था हमारा जो कहानी है वैसी चली। अब हम यहां लगाते A S Y N C async. अब देखते हैं क्या होता है। वन टू थ्री फोर फाइव, बिल्कुल ठीक है। अब लगाते हैं हम यहां पे अगली चीज और वो है await, A W A I T. अभी देखते हैं एक बार क्या होता है। इस बार देखिए ऑर्डर जो था वो हमारा चेंज हो गया। सबसे पहले आया वन, फिर आया टू, फिर आया फोर, फिर आया फाइव, फिर आया मेरा यहां पे थ्री, थ्री आया एंड में। ये चीज मेरी एंड में आई। इससे नीचे एक चीज और डाल देते हैं, लेट्स सिक्स भी डाल देते हैं। अब देखिए कॉन्सेप्ट कैसे चला, अब मैं आपको यहां पे समझाता हूं। अवेट का मतलब हमने ये बोला कि अगर ये रिक्वेस्ट पूरी नहीं हुई है, जब तक ये रिक्वेस्ट पूरी नहीं होगी तब तक इससे नीचे जाने की जरूरत नहीं है। जब तक ये रिक्वेस्ट नहीं पूरी होती नीचे जाने की जरूरत नहीं है, बाकी का अपना जाओ और काम खत्म करो। जब आपका काम खत्म हो जाएगा उसके बाद यहां पे आ जाना। अगेन मैं आपको एक बार दोबारा बोल दूं कि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, रिएक्ट में बहुत यूज होगा जब हम आगे बढ़ेंगे। Async/await, अच्छा एक काम और करते हैं, इस बार असिंक को हटा देते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। आपके पास एरर आ गई, क्योंकि अवेट तभी चलेगा जब आपके पास असिंक होगा। तो Async/await कॉम्बिनेशन में चलेगा। अवेट ये बताता है कि अब जब तक ये फैच एपीआई का डेटा नहीं आ जाता तब तक मैं बाकी का जो मेरा काम है वो यहां पे करता रहूंगा। यहां पे हमें फायदा हो गया Async/await का। अब अगली चीज, यहां पे ये जो एपीआई मुझे मिला, ये वाला एपीआई, इस एपीआई को हम लोग क्या करते हैं एक बार कंसोल करके देखते हैं। यहां पे यहां पे अगर आप देखो तो ये रिस्पॉन्स मिला आपको। अब आपको ध्यान होगा कल भी हमें कुछ इसी तरीके से रिस्पॉन्स मिला था, तो हमने क्या करा था, इसको जेसन में कन्वर्ट कर दिया था इस तरीके से। इसको ऐसे कर देते हैं कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, यहां पे मुझे फिर से एक प्रॉमिस मिला, क्योंकि दिक्कत क्या है कि इसके अंदर तो प्रॉमिस है, अब इस प्रॉमिस को रिजॉल्व भी तो करना पड़ेगा ना यहां पे। तो आइडियली हमें यहां पे क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो डेटा है इसको करना पड़ेगा हमें रिटर्न इस तरीके से। और अब इसको अगर मुझे हैंडल करना है, मैं ये नहीं, ये जो सारे के सारे कंसोल लिखे थे, ये सारे के सारे कंसोल जो है मैं यहां से हटा देता हूं, इसको बस खाली रहने दें, जिससे थोड़ा सा आपको आराम से यहां पे कहानी जो है हमारी समझ में आए। अब देखिए क्या है, तो यहां पे हमने बोला कि ये जो डेटा है, ये जो डेटा है इससे हमें क्या लगाना पड़ेगा, यहां पे, यहां पे हमें लगाना पड़ेगा वही जो हमने कल लगाया था, यानी कि हमारा प्रॉमिस, प्रॉमिस को रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो मैं बोल सकता हूं डेटा डॉट देन, ब्रैकेट हम लगा लेंगे हमारा, यहां पे किसी भी वेरिएबल में वैल्यू डाल देते हैं, लेट से मैं आइटम में वैल्यू डाल देता हूं कुछ इस तरीके से, और यहां पे हम लोग इसे रिजॉल्व कर लेते हैं। तो अब अगर मैं यहां पे आऊं और यहां पे डालूं क्या, आइटम को कंसोल कराऊं, आइटम को, तो ये देखिए अब आपके पास वो सारा का सारा जो डेटा है वो यहां पे आ गया। तो ये हमने किया यहां पे Async/await का यूज और हमारा जो प्रॉमिस बना उसको रिजॉल्व किया। फायदा आपको इन दोनों में क्या मिला, यहां पे भी हमने वही काम किया था, यहां पे भी हमने एक तरीके से वही काम किया, पर अब फायदा हमें यहां पे ये मिला कि हम जब Async/await का यूज कर लेते हैं तो उससे एडवांटेज ये हो जाती है कि हमें दो प्रॉमिस को रिजॉल्व करने की जरूरत नहीं है। यहां पे वो जो दो प्रॉमिस को रिजॉल्व करने का काम था वो आपका यहां पे हो जाता है। तो अगर आप यहां पे देखें तो दोनों एक तरीके से छोटा भाई बड़े भाई हैं। कौन कौन, प्रॉमिस और आपका Async/await. पहले प्रॉमिस आपके पास आया, प्रॉमिस आया, उसके बाद उस प्रॉमिस को और थोड़ा बेटर तरीके से करने के लिए जहां पे एक प्रॉमिस हमारा बच जाएगा उसका बड़ा भाई आ गया, जिसको आप बोल सकते हो यहाँ पे Async/await. अगेन एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको छोटा भाई बड़ा भाई बोला, अब इस पे कुछ हम डिस्कशन नहीं करेंगे कि ये मैंने क्यों बोला, बस खाली समझाने के लिए आपको यहाँ पे बोला था। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Async/await का भी, ध्यान रखेंगे दोनों चीजों की जरूरत हमें कब पड़ती है, जब हम कोई ऐसी चीज पे काम कर दें जो हमें डेटा लेके आ रही है, क्योंकि जब डेटा आपके पास आता है तो कई बार हो सकता है वो स्लो हो जाए, फास्ट हो जाए, तो हम ये चाहते हैं कि उस बीच हमारी बाकी की जो एप्लीकेशन है वो चलती रहे। वहां पे आपका ये बहुत ही ज्यादा जो है यूजफुल कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो दोनों रिलेटेड ही हैं, इसी के लिए पहले हमने प्रॉमिस पढ़ा था, उसके बाद हम लोगों ने उसको देखा Async/await की हेल्प से कैसे हम लोग उसको रिजॉल्व कर सकते हैं।
तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग Async/Await. कुछ एक सिलेक्टेड टॉपिक हैं और जो आपके ES6 में बचे हैं, उसके बाद फाइनली ES6 हमारा खत्म होगा और हम लोग स्टार्ट करेंगे कुछ और बड़ा इस बार JavaScript के अंदर। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे इसी तरीके के वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you.